फ्रेंड्स, आप सबका स्वागत है Life Science Cafe में। I hope आप सब अच्छे होंगे, अच्छे से पढ़ाई कर रहे होंगे। चलिए शुरू करते हैं सिक्सटी फर्स्ट क्वेश्चन से, है ना। तो इसमें है enzyme missing in phenylketonuria is, कौन सा एंजाइम मिसिंग होता है? एक्चुअली फिनाइल कैप्टोन्यूरिया पढ़ लो पहले। ये बर्थ डिफेक्ट है जिसमें अमाइनो एसिड फिनाइल एलानिन जो है वो बिल्डअप हो जाता है बॉडी में या ब्लड में। पीकेयू इसको लिखते हैं, कहीं पे भी फिनाइल कैप्टोन्यूरिया की जगह पे पीकेयू लिखा हुआ मिले तो आप कंफ्यूज मत होना, समझ लेना कि ये फिनाइल कैप्टोन्यूरिया ही है। जीन डिफेक्ट है, ऑटोसोमल रिसेसिव बीमारी भी कह सकते हो इसे, इनहेरिटेड है, बच्चों में चली जाती है पेरेंट्स से। तो जो डिपॉजिट होता है फिनाइल एलानिन, वो फिनाइल एलानिन हाइड्रोक्सिलेज की वजह से होता है, ठीक है, phenyl alanine hydroxylase. Thalassemia is a, thalassemia क्या है, नाम पढ़ते ही आपको दिमाग में आना चाहिए कि ये ब्लड डिसऑर्डर है, पहली बात, ठीक है। इसमें लो ऑक्सीजन कैरिंग प्रोटीन होती है, जो ऑक्सीजन कैरिंग प्रोटीन होती है वो बहुत कम होती है। ये इनहेरिटेड डिसऑर्डर है। तो क्या होगा, ब्लड डिसऑर्डर है, ऑटोसोमल रिसेसिव डिसऑर्डर है, डिजीज़ है, ठीक है। थैलेसेमिया ब्लड से रिलेटेड है, ऑक्सीजन कैरिंग प्रोटीन होती है बहुत कम होती है। In thalassemia the defect affected chain of haemoglobin is, कौन सी चेन जो होती है हीमोग्लोबिन की अफेक्टेड रहती है? तो भैया दोनों ही रहती हैं, अल्फा ग्लोबुलिन और beta globulin. Gene for colour blindness is present on, कौन से कलर ब्लाइंडनेस के जीन जो होते हैं कौन कहाँ प्रेजेंट होते हैं, कौन से क्रोमोसोम पे प्रेजेंट होते हैं? तो ये एक्स क्रोमोसोम पे जो है प्रेजेंट होते हैं कलर ब्लाइंडनेस के लिए, ठीक है। अब आपने ये बताना है कि कौन कौन से कलर ब्लाइंडनेस जब होती है तो कौन से कलर में डिस्टिंग्विश नहीं कर पाता बंदा। Twenty first trisomy in human cause, twenty first trisomy किसकी वजह से होता है? डाउन सिंड्रोम की वजह से, ठीक है। होता ये भी एक्स क्रोमोसोम की वजह से, लेकिन ये twenty first trisomy, twenty first trisomy plus twenty first लिखा होता है, वो डाउन सिंड्रोम होता है। सिक्सटी सिक्स है short saturated with small round head, ठीक है, ये कुछ सिम्टम्स दिए हुए हैं आपको। फिर है furrowed tongue and partially opened mouth, फिर है palm is broad and characteristics palm crease, slow physical, psychomotor and mental development. ये किसका है? तो भैया डाउन सिंड्रोम का है। मैंने अब पिछली वीडियो में भी बताया था, डाउन सिंड्रोम में क्या होता है, मुंह खुला रहता है, छोटा सा स्ट्रक्चर होता है, फ्यूरो टंग होती है, मतलब हथेली जो होती है थोड़ी चौड़ी होती है, क्रीज पड़ी रहती है उनके ऊपर, ऐसे झुर्रियाँ सी पड़ी रहती हैं। फिजिकल और मेंटल डेवलपमेंट जो होता है बिल्कुल कम होता है। अब देखिए ये है ना कुछ म्यूटेशन दी हुई है, अभी तक जो क्वेश्चंस आए हैं उनमें आपने दो म्यूटेशन पढ़ी थी शायद, पॉइंट म्यूटेशन और एक और पढ़ी होगी, है ना। तो इसमें क्या दी, क्या दिया हुआ है, इस तरह के क्वेश्चन को देख के एक बार तो घबराना नहीं है, पहली बात, ठीक है। दूसरी बात आपने ये देखना है यहाँ पे A A C T, A A C T, G A G T, यहाँ पे गड़बड़ हो गई है, ठीक है। मतलब ये दिखा रहा है कि जी के बाद ए है और इसमें जी के बाद टी है, तो एक अमाइनो एसिड चेंज हो गया। फिर है <clears throat> A T C G C C A, A T C C A, तो यहाँ पे एक एडिशनल आ गया है, मतलब इन दोनों के बीच में एक टी आ गया है जो नहीं था, तो क्या हुआ, इंसर्ट हुआ है, ये इंसर्शन हुआ है भाई। सिंपल इसमें जो हो रहा है वही लिख देना है आपने, ये तो इंग्लिश में भी है कि हमने कुछ इंसर्ट कर दिया इसमें। टर्नर सिंड्रोम जो होता है वो क्यों होता है, किसकी एब्सेंस में होता है, है ना। तो ये वन क्रोमोसोम जो है मिस हो जाता है, वो टर्नर सिंड्रोम है, ठीक है। जब एक क्रोमोसोम एक्स्ट्रा आ जाता है उसमें हमने क्या पढ़ा था, क्लिनफेल्टर सिंड्रोम हो सकता है या फिर डाउन सिंड्रोम हो सकता है ऑटोसोमल क्रोमोसोम पे, ठीक है। क्लिनफेल्टर सेक्स क्रोमोसोम्स की वजह से होता है, एक एक्स्ट्रा सेक्स क्रोमोसोम होता है। टर्नर सिंड्रोम में एक एब्सेंट होता है, अब ये याद रखना, one X chromosome is missing, forty four plus X O, ठीक है। फोर्टी सिक्स पेयर होते हैं ना, तो फोर्टी फोर विथ एक्स ओ, ये इसका इफेक्ट है। उसके बाद हमारा आता है fifty sixty nine, non parental gene exchange, non sister chromatids, sex chromosome, haemophilia. इनको आ, इनसे मैच करना है, कौन सा किससे आएगा। ये तो गड़बड़ हो रही है भाई, थोड़ा छोटा करने तो इसको। दूसरे में है सेक्स क्रोमोसोम, ये तो सीधा फर्स्ट, ये देखिए सेक्स क्रोमोसोम जो है वो एक्स और वाई होते हैं, ठीक है। Non sister chromatid, haemophilia, haemophilia क्या है? हीमोफीलिया ब्लड से रिलेटेड डिसऑर्डर है। हमने अभी अभी पढ़ा है कि हीमोफीलिया जो होती है ब्लड रिलेटेड डिसऑर्डर होता है एंड इनहेरिटेड होता है और ऑटोसोमल होता है, ठीक है। तो जो नॉन पेरेंटल जीन एक्सचेंज होता है उसे क्या कहेंगे यहाँ पे, रिकॉम्बिनेशन, ठीक है। दोबारा से कंबाइन कर रहे हैं, नॉन पेरेंटल जीन एक्सचेंज हुआ है मतलब कंबाइन कर रहे हैं। नॉन सिस्टर क्रोमेटिड्स को क्या कहेंगे, crossing over. Non sister chromatids cross कर सकते हैं, उनमें क्रॉसिंग ओवर होती है। सेक्स क्रोमोसोम थर्ड हो गया, हीमोफीलिया सेक्स लिंक डिजीज बताया इसने, ठीक है, सेक्स लिंक डिजीज। तो इसका राइट ऑप्शन फर्स्ट होगा। क्वेश्चन नंबर सेवेंटी है, मैच करना है कॉलम फर्स्ट को सेकंड से। अब आप फिर से कंफ्यूज होने वाले हो। देखिए <clears throat> haemophilia क्या है, डाउन सिंड्रोम का तो आपको डेफिनेटली पता होगा, ट्वेंटी फर्स्ट क्रोमोसोम एडिशनल होता है डाउन सिंड्रोम में, ठीक है, फर्स्ट का डी। उसके बाद है ऑप्शन में भी अगर इस तरह से एक ही आपको पता है और वो एक ही जिस ऑप्शन में है, अगर अकेला है तो आपको ऑब्वियसली मिल ही गया। फिर है autosomal linked recessive trait, sickle cell anaemia जो होता है वो ऑटोसोमल होता है। सेक्स लिंक्ड डिसऑर्डर डिसीज कौन सी होती है? हीमोफीलिया वाली भी होती है, है ना, तो फिनाइल कैप्टोन्यूरिया भी होती है। Metabolic error autosomal recessive trait से जो लिंक्ड होते हैं वो क्या है? फिनाइल कैप्टोन्यूरिया और सेक्स लिंक्ड डिसऑर्डर हीमोफीलिया, ठीक है। ये सारे ऑप्शन वैसे मैंने आपको बताया था कि अगर आपको एक आता है तो पहले ऑप्शन में उसको ढूंढो कि वो कहाँ कहाँ है। आपको पता था कि डाउन सिंड्रोम जो होता है वो डी वाला फर्स्ट है, तो डी में फर्स्ट सिर्फ एक ही ऑप्शन में है और आपको ज़्यादा दिमाग लगाने की ज़रूरत नहीं पड़ी। बाकी के हम करेंगे नेक्स्ट वीडियो में। Till then have a happy day, study hard, stay safe, stay at home. ज़्यादा किसी के कांटेक्ट में मत आइए क्योंकि जो कोरोना वायरस है वो दोबारा से बढ़ गया है। इसी के साथ धन्यवाद लाइफ साइंस देखने के लिए।